हाय गाइस, इस वीडियो के अंदर बात करेंगे Pixel experience plus एडिशन की, जो कि बेस्ड है Android 12.1 के ऊपर। और Redmi K20 Pro के अंदर वैसे September का सिक्योरिटी पैच लेवल आ चुका है इस ROM के अंदर, बट मैंने इसको रिव्यू नहीं किया था, मैंने सोचा इसको बाद में रिव्यू करेंगे। तो इसके अंदर कैसी ऑप्टिमाइजेशन है, आपने अगर अगस्त का रिव्यू देखा होगा तो आपको पता होगा कि ऑप्टिमाइजेशन वहां पर कैसी आपको मिलती है। तो इसके अंदर कितनी इंप्रूवमेंट्स आपको मिलती हैं, कैसा एक्सपीरियंस है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। बट अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो, इस वीडियो को देख रहे हो, तो भाई नीचे सब्सक्राइब बटन होगा, प्लीज उसको जो है ग्रे बना सकते हो एंड वीडियो को लाइक जरूर से कर सकते हो। अब सबसे पहले चलेंगे अबाउट फोन पेज के अंदर। तो यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन 12L है, September का security patch level, Soviet star kernel है, जो ROM है और जो कर्नल का वर्जन है वो September 21 से Updated है। और ये चीज़ आप इसके बिल्ड नंबर के अंदर भी चेकआउट कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो डिवाइस है वो आपको यहाँ पर सर्टिफाइड मिल जाता है। मैंने रूट कर रखा है और मैंने डेटा क्लियर कर दिया था, देन उसके बाद ये नॉट सर्टिफाइड हो गया और यहाँ पे आपका ये जो है आपको सर्टिफाइड मिल जाता है। बट एक इशू यहाँ पे ये है कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसका जो आइकॉन है या फिर जो प्ले स्टोर है वो अपडेट नहीं हुआ। यहाँ पे जो ओल्ड वाला आइकॉन है वो ही देखने को मिला मेरे को, और कुछ और इशूज़ हैं जो मैं आपके सामने आपको बताऊंगा। और यहाँ पे आप देखोगे तो वाइड वाइन एल वन है, गूगल फोटोज़ के अंदर स्पूफिंग आपको मिलेगी, ये एटीन वाट से फास्ट चार्जिंग आपको मिल जाती है और चार्जिंग के टाइम में कोई मेजर हीटिंग इश्यूज मेरे को देखने को नहीं मिले। मैक्सिमम 37 38 के आसपास टेम्परेचर रहेगा एंड उस टाइम जो स्पीड होगी वो थ्री टू थाउजेंड मिली एम्पियर के आसपास होने वाली है। और अगर आप ROM को नॉर्मली यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पर जो बैटरी कंजप्शन है ये वैसे मिक्स्ड यूसेज के ऊपर है, तो बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है। एक्टिव ड्रेन अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट 12% पर आवर के आसपास है, आइडल ड्रेन 0% पर आवर के आसपास है, डीप स्लीप वर्किंग है। और सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ की बात करें तो यहाँ पर आपका 88% तक सीपीयू थ्रॉटल होता है, 2 लाख के आसपास मैक्सिमम जीआईपीएस और एवरेज है 1,85,000 के आसपास। और अब बात करेंगे गीकबेंच 5 के स्कोर्स की, वो आप यहाँ पर जो है वीडियो पॉज करके चेकआउट कर सकते हो एंड ये वाइल्ड लाइफ टेस्ट के स्कोर्स भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। अब जो स्टॉक कैमरा है वो लीनीज ओएस बेस्ड कैमरा आपको मिल जाता है, बट मैंने यहाँ पर जो है L M C eight point four I think install नहीं किया, तो आप उसको ट्राई कर सकते हो। ए नेक्स्ट कैमरा को भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये Android 12L है तो यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी चीज़ें आपकी वर्किंग रहने वाली हैं। अब स्मूथनेस के ऊपर आएंगे। First of all quick setting panel के अंदर कोई लैग आपको नहीं मिलेगा जब आप स्वाइप डाउन करोगे, और जो थीम है वो डार्क मोड के अंदर ही ऑफकोर्स मिलेगा। पिक्सल लॉन्चर है तो यहाँ पर ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड आपको बेटर देखने को मिल जाती है। अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ इसी ROM के प्रीवियस अगस्त वाले अपडेट के साथ, तो ROM के अंदर स्मूथनेस आपको डेफिनेटली फील होने वाली है, कोई लैग या फिर स्टटरिंग आपको नहीं आने वाला। जो एक्सपीरियंस है इन टर्म्स ऑफ स्मूथनेस वो अच्छा हो चुका है। और लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो गूगल कार्ड्स की ऑप्टिमाइजेशन आपको मैं चेक करवा देता हूं इन टर्म्स ऑफ स्क्रोलिंग, यहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, काफ़ी अच्छे से आप यहाँ पर स्क्रोलिंग कर सकते हो। और जो ये सर्च बार है ये भी आपका यहाँ पर वाइट थीम के अंदर आपको शो हो जाएगा। और अगर हम बात करते हैं सेटिंग की, तो मैं मेन मेन चीज़ें आपको बताऊंगा, लाइक बैटरी के अंदर जो स्टैट्स है वो 24 आवर्स वाले हैं और इसको आप इनेबल कर सकते हो। साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको जो है यहाँ पे इंडिकेट वाला ऑप्शन मिल जाता है, वाइब्रेट वाला, और मी साउंड इन्हेंसर आपको मिलेगा।
देन अगर आप डिस्प्ले के अंदर आ जाते हो तो डिस्प्ले के अंदर भी आपको नाइट लाइट और लाइव डिस्प्ले में कलर कैलिब्रेशन मिलेगा। देन कलर्स के ऑप्शंस आपको मिलेंगे और टैप टू वेक है, एंटी फ्लिकर मोड भी वैसे यहाँ पर ऐड हो चुका है, बट एच बी एम आपका यहाँ पर मिसिंग है। और Wallpaper एंड स्टाइल की बात करें मैक्सिमम ग्रिड्स फाइव क्रॉस फाइव है। सिक्योरिटी की बात करें तो फेस अनलॉक एंड फिंगरप्रिंट आपको मिल जाते हैं। एंड फिंगरप्रिंट की जो स्पीड है वो आप चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी इंप्रूव्ड आपको मिल जाता है। फर्स्ट जब मैंने फिंगरप्रिंट को ऐड किया था तब जो स्पीड है उतनी अच्छी नहीं मिल रही थी, अच्छे से वर्क भी नहीं कर रहा था। जब मैंने सेकंड यहाँ पर ट्राई किया ना तो स्पीड आपके सामने है, काफ़ी एक्सीलेंट स्पीड आपको मिलती है। काफ़ी सारे फिक्सेस आपको मिल जाएंगे इस अपडेट के अंदर। और प्लस एडिशन वाले सबके सब फीचर्स आपको मिलेंगे, लाइक बटन्स के अंदर आपको यहाँ पर जो ऑप्शन है ना प्रेस एंड होल्ड वाला, इसमें एडवांस रीस्टार्ट और जेस्चर्स के अंदर वही थ्री बटन टू बटन और जेस्चर इंडिकेटर, वही सब चीज़ें आपको मिलेंगी, कोई नया चेंज आपको नहीं मिलता। और ओटी अपडेट चेकआउट करने के लिए आपको अपडेटर यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब कुछ इश्यूज आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाएंगे, लाइक अगर आपने बीजीएमआई को यहाँ पर माइग्रेट वगैरह से या फिर जो है स्विफ्ट बैकअप से रिस्टोर कर रखा है तो अगर आप इसको ओपन करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ ऐसा प्रॉब्लम आएगा जो मैं आपको दिखा सकता हूँ। यहाँ पे unknown error, please restart your device and try again. तो इसका फिक्स आपको वही जो मैंने आपको प्रीवियस साइबेरिया प्रोजेक्ट के अंदर भी बताया था, ऐप इन्फो के अंदर जाना है, स्टोरेज एंड कैच के अंदर क्लियर स्टोरेज कर देना। देन बीजीएमआई को ओपन करोगे तब आपका यहाँ पर ये जो है ऑटोमेटिकली डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा और तब आप इसको यहाँ पर जो है यूज़ कर सकते हो। सेम यहाँ पर मैंने किया है और कुछ ऐप्स मैंने माइग्रेट के थ्रू यहाँ पर इंस्टॉल किए, वो वर्क नहीं कर रहे थे तो आपको उनको री इंस्टॉल ही करना पड़ेगा। तो ये एक आपको ऑप्शन मिलता है। बाकी टेलीग्राम के अंदर भी मीडिया नहीं डाउनलोड हो रहा, जब मैंने माइग्रेट से यहाँ पर इसको रिस्टोर किया तो वहाँ पर भी मेरे को पहले वाले ही प्रॉब्लम आ रही है। और अगर आप बीजीएमआई इस रोम के अंदर प्ले करना चाहते हो तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा, एफपीएस बहुत ज़्यादा ड्रॉप होते हैं। इवन अगर आपने यहाँ पर मैच स्टार्ट किया है, फ़ोन ठंडा है, डजेंट मैटर, आपके एफपीएस ड्रॉप होने वाले हैं, तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा मैं आपको गेमिंग के लिए। So someone commented on video and उसने बोला कि भाई पिक्सल एक्सपीरियंस के ऊपर वीडियो बनाओ कि यहाँ पे इसको कैसे इंस्टॉल करना है। तो मैं आपको सिंपली यहाँ पे बता देता हूँ, मैं अभी डिक्रिप्टेड हूँ, एफ टू एफ एस के अंदर हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अनऑफिशियल रिकवरी को इंस्टॉल करना है या फिर जो भी लेटेस्ट रिकवरी अवेलेबल हो उसको इंस्टॉल कर लेना, कोई भी रोम के ऊपर हो। सबसे पहले Dalvik cache, system vendor, meta data, उसके बाद डेटा, इन सभी को स्वाइप टू वाइप करना है। देन उसके बाद आपको एंड्रॉयड 11 का फर्मवेयर 12.5 वाला अपने रीजन का इंस्टॉल करना है। देन रोम की फाइल को आपको फ्लैश करना है, आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर मेरे पास है। तो पिक्सल एक्सपीरियंस वाली ये आपको देखने को मिलती है, इसको फ्लैश कर देना। एंड उसके बाद एफ क्रिप्ट डिसेबलर को फ्लैश कर सकते हो, या फिर अभी जो एफ टू एफ एस के लिए मेरे पास दो है, एंड्रॉइड 11 एंड्रॉइड 12, कोई भी फ्लैश कर लो, दोनों वर्क करेंगे। तो तीनों को सीक्वेंस में आप फ्लैश करना, आपके एफ टू एफ एस के लिए यहाँ से फ्लैश होगी और अगर आप डिक्रिप्टेड हो तो यहाँ पे आप इसको फ्लैश कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर फ्लैश करनी होंगी। अगर आप इनक्रिप्टेड हो तो सिर्फ यहाँ से वाइप करना है, उसके बाद फर्मवेयर रोम को फ्लैश करना है, देन फॉर्मेट डेटा करना है और रीबूट करना।
आपका डिवाइस यहाँ पर पिक्सल एक्सपीरियंस के लेटेस्ट अपडेट के अंदर यहाँ पर बूट कर जाएगा। तो दैट्स इट. और मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियोस बना रखे हैं कैसे आप कोई भी कस्टम ROM को इंस्टॉल कर सकते हो K20 Pro के ऊपर। और अगर आपको फ्लैशिंग के रिगार्डिंग वीडियोस चाहिए ना, तो भाई फ्लैशिंग गाइड का एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट है, तो मैं आपको याद करवा देता हूँ, आप उसको चेकआउट करो। वहाँ पर आपको सभी लेटेस्ट मेथड्स देखने को मिल जाएंगे सभी रोम्स को फ्लैश करने के लिए। इवन Android 13 का भी गाइड वहाँ पर आपको मिल जाएगा, तो प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।